ड्रैगन कंडोम या क्रिस्टल कंडोम क्या है और इससे होने वाले फायदे या नुकसान क्या हैं, आज इस वीडियो के माध्यम से हम इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे। नमस्कार, I am doctor Atul Bhargava, senior medical officer, doctor Arora's clinic. देखिए, क्रिस्टल कंडोम या ड्रैगन कंडोम बेसिकली एक रीयूजेबल और washable कॉन्डम्स हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि नॉर्मल कॉन्डम्स जो होते हैं वो वन टाइम यूज़ के लिए होते हैं, यानी कि उनको यूज़ करने के बाद हम उन्हें फेंक देते हैं या उन्हें दोबारा यूज़ नहीं कर पाते। लेकिन ड्रैगन कंडोम या क्रिस्टल कंडोम इससे बिल्कुल ऑपोजिट है, यानी कि जब जब भी आप सेक्स करते हैं तो आप ड्रैगन कंडोम को यूज़ करते हैं और उसको दोबारा नेक्स्ट टाइम की सेक्सुअल एक्टिविटी में भी आप यूज़ कर सकते हैं by cleaning it and by washing it. So ये दोबारा यूज़ किया जा सकता है। That is the basic speciality of this condom. लेकिन इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक या नुकसान क्या है? देखिए, ये कॉन्डम बेसिकली STI या STD को बढ़ावा देता है। देखिए, सबसे पहले तो आपको ये जानना होगा कि वो ये कैसे हो पाता है। देखिए, जब भी आप क्रिस्टल कंडोम या ड्रैगन कंडोम यूज़ कर रहे होते हैं तो आप उसको यूज़ करने के बाद, यानी कि सेक्सुअल एक्टिविटी ओवर होने के बाद वॉश करते हैं तो 100% चांसेस बन जाते हैं कि वहाँ से वायरसेस जो हैं वो कम्प्लीटली ना जा पाएँ या बैक्टीरिया जो है वो वहाँ से ना जा पाए, और जब आप उसे दोबारा यूज़ करें तो वहाँ पे आपको STD या STI होने का खतरा बहुत बढ़ जाता है। बात का ध्यान ज़रूर रखें कि इससे होने वाला खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है STDs का या STIs का। तो जब भी सेक्सुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हों तो ट्राई करें कि इस चीज़ को यूज़ ना करें अपने फ्रीक्वेंट पार्टनर के साथ, because अगर ये आपका प्लेशर बढ़ा रहा है तो उसके साथ साथ इससे होने वाला खतरा भी बहुत बढ़ रहा है जो कि STDI या STIs के रूप में है। तो अगर आप भी ऐसी ही किसी सेक्सुअल समस्या से परेशान हैं तो आप हमारे नीचे दिए गए हुए नंबरों पे संपर्क ज़रूर करें या हमारे साथ ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए Visit करें www.draroras.com पर। धन्यवाद।